Hi everyone, this is Robin Sharma. आप सभी को welcome करता हूं हमारे एक और इस सेशन के अंदर। सेशन का टाइटल आपने देख लिया होगा और इसके अंदर जो डिस्कशन होगा वो होगा आपके मिक्स्ड static GK पोर्शन का। ठीक है, static GK पोर्शन का मेरा कहने का मतलब क्या होता है, आप सभी को मैंने पहले भी अपनी स्पेशल क्लासेस और वाईटी सेशंस के अंदर बताया है कि जितने भी ऐसे टॉपिक्स जो कि आपके रेगुलरली बेस पर स्टैटिक फॉर्म में पूछे जाते हैं, उनसे बनने वाले सवालों को हम टॉपिकली आपके इन क्लासेस के अंदर डिस्कस करते हैं। जैसे कि मैं आपकी आज की इस क्लास के अंदर जो टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस करूंगा उसमें हमारे टॉपिक्स होंगे जैसे कि आपके देश के टेम्पल्स पूछे जाते रहते हैं। टेम्पल्स रिलेटेड आपने क्वेश्चंस देखे होंगे ना अपने एग्जाम्स के अंदर कि भाई ये वाला टेम्पल है, बताइए कौन से राज्य के अंदर लोकेटेड है, या फिर उसके हिस्टोरिकल पैटर्न के बारे में पूछ लेंगे कि बताइए भाई ये वाला जो आपका मंदिर है ये आपका कब बनाया गया था, कौन सी डायनेस्टी के कौन से राजा के द्वारा बनवाया गया था। ऐसे ही हमारे टॉपिक्स होते हैं जैसे कि आपने सुने होंगे first in India, first in India और उसमें भी स्पेशली फीमेल्स कि भाई बताइए हमारे देश की पहली महिला वो जो कि मिस यूनिवर्स बनी, हमारे देश की पहली वो महिला जिन्हें कोई कैबिनेट मिनिस्ट्री दी गई। इस प्रकार से जो आपके अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं उनको हम डिस्कस करेंगे हमारी आपकी इस क्लास के अंदर। अनअकैडमी पर आप मुझे इस नाम से सर्च कर सकते हैं। सर्च करने के बाद मेरी प्रोफाइल विजिट करके अनअकैडमी पर available SSC exams, non technical railway exam के गोल के अंदर जो जीएस का पोर्शन है वो मैं आपको पूरा कराता हूँ। जीएस के पोर्शन के अंदर आपकी क्या-क्या चीज़ें आ जाती हैं, उसमें आपका हिस्ट्री आ जाता है, आपका polity, geography, economics, science, static GK का portion, current affair, computer awareness, ये सारी चीज़ें आप मेरी प्रोफाइल विजिट करके वहाँ पर देख सकते हैं। तो चलो अपने इस सेशन को हम आगे बढ़ाएंगे। आप लोगों को ऑलरेडी मैंने बता दी हैं ये सारी चीज़ें जो कि आप अनअकैडमी पर जाकर मेरी प्रोफाइल विजिट करके देख पाओगे। अनअकैडमी पर आपके लिए हर एग्ज़ाम को टारगेट करते हुए बैचेज आते रहते हैं, ऐसे कि आपके थर्टी फर्स्ट अगस्त से आपके अपकमिंग सीजीएल 2024 के फाउंडेशन बैचेस की क्लासेस आपकी शुरू हो चुकी हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। दिल्ली पुलिस एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स दिल्ली पुलिस के बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं। आइकॉनिक subscription लेने पर अनअकैडमी आपको फिजिकल नोट्स भी प्रोवाइड करता है, आपके एप्लीकेशन पर भी आपके नोट्स अवेलेबल रहते हैं। बस ये कुछ बातें थी। बस लास्ट में आप ये याद रखिएगा कि अनअकैडमी पर जुड़ने के लिए जो डिस्काउंट कोड आपको यूज़ करना है वो करना है रॉब टेन। आप ये कोड यूज़ कीजिएगा और जो भी अवेलेबल आपका मैक्सिमम डिस्काउंट है उसको आप अवेल कर पाओगे। ठीक है, तो इस कोड को ज़रूर याद रखिएगा। अगर आप ऑलरेडी ज्वाइन हैं तो आप अपने साथियों के साथ इस कोड को शेयर कर सकते हैं। पहला सवाल आपके सामने लाने से पहले एक बार मैं चेक कर लेता हूं कि हम लोग लाइव हैं या नहीं है। आप लोगों में से जितने भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं आप मुझे कमेंट्स करके अपनी बातें पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने साथियों के साथ, ठीक है। तो स्टूडेंट्स मेरे साथ काफ़ी जुड़े हुए हैं, आर्चीज मैन है, आयुषी है, प्रदुमन है, सचिन कुमार है। पहला सवाल आपके सामने आएगा, फटाफट फटाफट अपनी इस क्लास को हम करेंगे। पहला सवाल आपके सामने बताइए, कमेंट सेक्शन के अंदर आप आंसर करते रहिएगा। जितने भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं उन लोगों को मैं आपके नाम के साथ यहाँ पर एड्रेस करता रहूँगा, ठीक है। किसी को कुछ प्रॉब्लम भी हो तो मुझसे पूछ सकते हैं। पहला सवाल देखिए क्या पूछ रहे हैं, मिस वर्ल्ड बनने वाली पहली भारतीय महिला इन चार विकल्प में से कौन है, यानी कि who is the first Indian women जिन्हें मिस वर्ल्ड का खिताब दिया गया। चार आपके सामने ऑप्शन थे, आप लोगों को चैट ओपन करके मैंने दिया हुआ है, याद रखिएगा। इसमें आपको याद रखना है रीता फारिया जी को, ठीक है। रीता फारिया जी जो कि आपकी कहाँ पर आपकी जन्मी है, ये आपकी गोआन के अंदर जन्मी है। इसके अलावा ब्रिटिश बॉम्बे के टाइम में इंडियन मॉडल के पद पर आपका ये डॉक्टर के रूप में काम करती थी। 1966 के अंदर आपको याद रखना है कि इन्होंने इस मिस वर्ल्ड के खिताब को जीता और ऐसा करने वाली इवन ये फर्स्ट एशियन महिला थी, first Asian female, obviously female तो होंगी, फर्स्ट एशियन जिन्होंने मिस वर्ल्ड का खिताब ये जीता था। याद रखोगे, याद रखेंगे। 1966 भी याद रखिएगा, रीता फारिया जी की हम बात कर रहे थे। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि माउंट एवरेस्ट और माउंट एल्ब्रस जो कि यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है को फतेह करने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की इन चार विकल्प में से कौन है? Youngest girl in the world जिन्होंने कॉन्कर किया माउंट एवरेस्ट और माउंट एल्ब्रस। माउंट एल्ब्रस क्या है? आपके यूरोप की हाईएस्ट पीक है। इसको फतेह करने वाली यंगेस्ट गर्ल पूरे विश्व के अंदर आपको बताना था इन चार विकल्प में से। आप लोग कमेंट कीजिएगा, नाम रहेगा इनका मालवत पूर्णा जी, ठीक है। मालवत पूर्णा यंगेस्ट लड़की बनी है पूरे विश्व के अंदर जिन्होंने माउंट एवरेस्ट और माउंट एल्ब्रस को फतेह किया। माउंट एवरेस्ट की जब हम बात करते हैं आप सभी को पता है कि इसकी हाइट कितनी है, 8848 मीटर्स। और अगर आपसे हम माउंट एल्ब्रस की बात करते हैं जो कि आपके यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी हाइट रहती है आपकी 5642 मीटर्स। इन दोनों को फतेह करने वाली विश्व की सबसे कम उम्रदराज लड़की के रूप में आपको नाम याद रखना है आपकी मालवत पूर्णा जी को। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट होता। आपके सामने इनकी पिक्चर भी है, आप देख सकते हैं, भारतीय हैं तो याद रखना है। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि who was the first Indian women जिन्होंने मिस यूनिवर्स का टाइटल जीता। मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला इन चार विकल्प में से कौन थी? उत्तर आप लोगों को देना है। आप लोगों ने इनके बारे में हमेशा सुना होगा, अभी हाल ही में इनकी एक वेब सीरीज भी आई थी। 1994 का ये टाइम है जब हमारी फेमस एक्ट्रेस बॉलीवुड की मिस सुष्मिता सेन को मिस यूनिवर्स का खिताब दिया गया। इन्होंने Miss World, sorry Miss India इन्होंने जीता था आपका 1994 के अंदर, और उसके बाद इन्होंने पार्टिसिपेट किया मिस यूनिवर्स कंपटीशन के अंदर, वो भी इन्होंने 1994 के अंदर हासिल किया था। तो सुष्मिता सेन वो हैं जो कि हमारे देश की पहली मिस यूनिवर्स खिताब जीतने वाली महिला बनी, याद रखिएगा। ठीक है, तो देखी तो होंगी आप सबने, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि भारत रत्न प्राप्त करने वाली इन चार विकल्प में से पहली महिला कौन है? द फर्स्ट वुमेन जिन्हें भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया, आपके सामने दिए गए चार विकल्प में से आपको उन्हें ढूंढना था। तो सभी को पता है इन्हें भारत रत्न अवार्ड दिया गया था 1971 के अंदर। पहली महिला बनी ऐसा प्राप्त करने वाली ये है हमारी इंदिरा गांधी जी। ठीक है, तो Indira Gandhi was the first female prime minister जो कि भारत की आपकी बनती है भारत रत्न प्राप्त करने वाली 1971 के अंदर। आप सभी को पता है कि कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट 1959 के अंदर इंदिरा गांधी जी को बनाया गया और उसके बाद 1966 के अंदर इंदिरा गांधी जी चुनकर आती हैं हमारे देश की प्रधानमंत्री के पद पर। याद रखोगे, ये सारी बातें याद रखनी है, अच्छे सवाल हैं ये, आगे आएंगे। इंदिरा गांधी जी। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला इन चार विकल्प में से कौन है? Who was the first woman to receive the Jnanpith Award out of these given four options? 1976 का ये टाइम है। बंगाल से आपकी ये आती हैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, बंगाली नॉवेलिस्ट है। नाम मैंने आपसे पूछा था, नाम रहेगा इनका आशा पूर्णा देवी जी। आशा पूर्णा देवी जी जो कि विकल्प नंबर बी के अंदर मैंने आपको ऑप्शन में दी गई थी। और ये ऐसा करने वाली पहली महिला बनती हैं जिन्हें ऑनर किया गया आपके इस महिला को आपके ज्ञानपीठ अवार्ड से। अब देखो, ज्ञानपीठ अवार्ड सभी को पता है कि साहित्य के एरिया के अंदर दिया जाता है, तो ऑब्वियसली आपको ये भी पता होना चाहिए कि आखिरकार जो ये अवार्ड इनको दिया गया वो इनके किस नॉवल को दिया गया। तो इस नॉवल का नाम अगर मैं बात करूं तो वो रहेगा आपका प्रथम प्रतिश्रुति, जिसको इंग्लिश में हम क्या कह सकते हैं, आपकी द फर्स्ट प्रॉमिस। ठीक है, तो ये इनका नॉवल था जिसको लेकर 1965 के अंदर, ठीक है, सॉरी 1976 के अंदर इनको अवार्ड दिया गया था। और इनका ये जो नॉवल इन्होंने प्रकाशित किया था वो इन्होंने 1965 के अंदर आपका प्रकाशित किया था। याद रखोगे, ये है हमारी आशा पूर्णा देवी जी। तो आई होप आप लोग आंसर कर रहे हैं। आयुषी, पूजा, आरबी, निबास, ठीक है, आंसर करते रहिएगा, मैं बीच बीच में आप लोगों का ये जो चैट सेक्शन है इसको भी देखता रहूँगा। अगले सवाल पर हम बढ़ते हैं। तो पहले जो पांच सवाल हमने किए वो हमारे किस पर आधारित थे? फर्स्ट वुमेन्स इन इंडिया। जो सेकंड टॉपिक हमारा रहेगा वो हमारा रहेगा टेम्पल्स इन इंडिया। पहला सवाल आपके सामने ये रहा। दिलवारा टेम्पल की लोकेशन आपको बतानी है, इन चार विकल्प में से आपका कहाँ पर नजर आती है। देखो, जब दिलवारा टेम्पल की बात होती है ना, तो आप सभी को याद रखना है कि ये आपका एक पूरा का पूरा ग्रुप है, एक समूह है आपके किसका, जैन टेम्पल्स का। तो ये भी याद रखिएगा कि ये आपके जैन टेम्पल्स के एक पूरे के पूरे ग्रुपिंग के रूप में आपको नजर आता है, जिसको आपका eleventh and thirteenth century AD के अंदर आपका बिल्ड कराया गया। जैन धर्म के अनुयायियों के लिए यही फेमस तीर्थ स्थल है। आपसे लोकेशन पूछी गई थी, लोकेशन आपका इसका रहेगा माउंट आबू राजस्थान। ठीक है, धर्म के साथ अपना संबंध रखते हैं। ठीक है, आगे आइए। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि यही जो दिलवारा टेम्पल जिसके बारे में अभी हमने पीछे जाना था कि वो आपका राजस्थान के माउंट आबू के अंदर लोकेटेड था, वो आपका इन चार विकल्प में से किसको डेडिकेटेड है, किसको समर्पित है। तो क्या मैं अभी आपको पीछे जैनिज्म के बारे में नहीं बता कर आया था? मैं बना कर आया था जैन तीर्थंकर्स को आपका ये डेडिकेटेड है। माउंट आबू राजस्थान इसकी लोकेशन थी। आपकी हिल्स जो कि इसके पास पड़ती हैं वो होती हैं आपकी अंसौरी हिल्स, ये भी याद रखिएगा। कभी कभी हिल्स वगैरह पूछ लेते हैं ना कि ये अंसौरी हिल्स मान लीजिए कि कल को पूछ लिया, तो उसमें भी आप याद रख सकते हैं कि भाई ये आपका राजस्थान से ही संबंधित है। ठीक है, याद रखेंगे। दिलवारा टेम्पल को लेकर पूछा जा रहा है कि इसको बनवाया गया इन चार विकल्प में से कब। अभी जब मैं पीछे आपको बता रहा था तो पीछे बताने के टाइम पर मैंने आपको एक आइडिया दिया था कि इसको आपका इलेवेंथ से लेकर आपका थर्टीन ईडी के टाइम पर बनवाया गया था। तो इन चार विकल्प में से अगर मैं आपकी ग्यारहवीं सेंचुरी और तेरहवीं सेंचुरी के बीच में आपको लेकर जाऊं तो कौन सा विकल्प आपको नजर आएगा? तो आपको ये नजर आएगा वन जीरो थ्री वन। तो ये डेट याद रखिएगा जो कि आपको दिलवारा टेम्पल के निर्माण की ईस्वी के बारे में बताते हैं। तो हंड्रेड थर्टी वन आपको इसमें स्पेसिफिकली याद रखना है। अगला सवाल आपका टेम्पल से रिलेटेड ये पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से किसे विमल शाह के द्वारा बनवाया गया। Which of the following was built by Vimal Shah. आप सभी लोगों को हमारी एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर इस प्रकार के पैटर्न को समझाते हुए मैंने विमल शाह के बारे में भी एक जगह पर डिस्कशन किया था। यहाँ पर मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि इन चार में बताइए कि विमल शाह के द्वारा कौन से आपके मंदिरों को बनवाया गया। तो अभी जो हम मंदिर का जिक्र कर रहे थे ना, कौन से मंदिर, आपके दिलवारा टेम्पल का जो अभी हम जिक्र कर रहे थे वो आपके किसके द्वारा बनवाए गए? विमल शाह के द्वारा ही बनवाए गए। ठीक है, तो याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे ये भी पूछा जाता है कि भाई ये डिज़ाइन किसके द्वारा कराए गए, तो इसमें आपको याद रखना है आपका वास्तुपाल, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ वास्तुपुल, वास्तुपुल करके या वास्तुपाल बोल दीजिए, और इसके साथ में आपका तेजपाल। तो इनके द्वारा इसको डिज़ाइन किया गया था। मैंने आपको ऑलरेडी पीछे बताया था कि ये आपका इलेवेंथ और थर्टीन सेंचुरी के बीच में आपका बनवाया गया। मार्बल्स की बहुत ही अच्छी इसके अंदर आपको पेशकश देखने के लिए मिलती है, याद रखेंगे। ठीक है, आगे आइए। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभनाथ को समर्पित है? Which of the following temples is dedicated to the first Tirthankar of Jainism, जिनका नाम क्या था? ऋषभनाथ। सवाल की इंपॉर्टेंस आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। देखो, एक मैं यहाँ पर आपका नाम लिखता हूँ, इसका नाम है आपका रणकपुर जैन टेम्पल। मैं यहाँ पर लिखता हूँ रणकपुर जैन टेम्पल, जो कि आपको विकल्प नंबर डी के अंदर दिया गया है, या फिर इसको आप चतुर्मुख धर्ण विहारा के नाम से भी जानते हैं। और ये एक श्वेतांबर जैन टेम्पल है जो कि आपको रनकपुर के अंदर नजर आता है। और ये किसको आपका डेडिकेटेड है? जो तीर्थंकर ऋषभ देव हुआ करते थे उनको ये आपका डेडिकेटेड है। आपका रनकपुर जैन टेम्पल की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। लोकेशन अगर आपसे पूछी जाएगी तो ये आपका एक पाली डिस्ट्रिक्ट करके पड़ता है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पाली डिस्ट्रिक्ट राजस्थान के अंदर, वहाँ पर ये आपको लोकेटेड नज़र आता है। और जो टाउन है उस टाउन का नाम क्या है? सादरी टाउन, ठीक है। तो ये सब चीज़ें भी अगर आपको कल को एग्ज़ाम के अंदर मिल जाए तो इनको लेकर घबराइएगा नहीं, एकदम आसान सी ये आपकी चीज़ें होती हैं। तो ये अभी तक हमने अपने जो सवाल डिस्कस किए वो थे आपके किस पर आधारित? आपके टेम्पल्स पर आधारित। अब अगला टॉपिक हम शुरू करेंगे। टॉपिक को शुरू करने से पहले एक बार मैं आप लोगों को कमेंट्स के अंदर देख लेता हूँ। निवास बने हुए हैं, आयुषी बने हुए हैं, आरबी बने हुए हैं, ठीक है, उमेश मेरे साथ बने हुए हैं। चलिए भाई, अगला सवाल आपके सामने ये रहा। निम्नलिखित में से किसे शांति निकेतन में मणिपुरी नृत्य किया और इसकी प्रसिद्धि वापस लाई? अब मैं आपके साथ जो डिस्कशन कर रहा हूँ वो रहेगा आपका क्लासिकल एंड फोक डांसेस, इनसे जो आपके सवाल बनते हैं। तो पहला सवाल जो आपसे मैंने पूछा है वो क्या पूछा है कि इन चार विकल्प में से किन्होंने परफॉर्म किया क्या मणिपुरी डांस, और उसके बाद जो मणिपुरी डांस का फेम है आपका उसको वापस लाने का काम किया। तो इन चार विकल्प में से ये जो पर्सनालिटी है वो रहेंगे भाई हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी। मणिपुरी डांस को इन्होंने परफॉर्म किया शांति निकेतन के अंदर और उसके बाद उसकी जो ख्याति थी उसको वापस लाने का काम किया। टाइम पीरियड याद रखिएगा 1919 के अंदर ये डिसाइड किया गया रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा कि भाई जो मणिपुरी डांस है उसको शांति निकेतन के कैरिकुलम के अंदर आपका शामिल किया जा सके, और यही वो आपका एक ऐसा डिसीजन था जिसकी वजह से इस वाले डांस फॉर्म का फिर आप हमारे क्लासिकल एरा के अंदर इंक्लूजन बहुत बड़े तौर पर देख पाते हैं। तो रविंद्रनाथ जी का आपको यहाँ पर नाम याद रखना है, ठीक है। <coughs> अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि Rajkumar Singhjeet Singh and the Jhaveri sisters and are associated with which of the following these forms. मैंने क्या नाम लिया है? गुरु सिंहजीत सिंह, जिन्हें एक मास्टरी के रूप में आपका माना जाता है, कौन से डांस से आपके संबंधित है? तो ये भी आपके मणिपुरी नृत्य से संबंधित है। अभी आप पिछले ssc के किसी भी एग्जाम को उठाकर देख लीजिए, चाहे वो आपका सीएचएसएल हो, चाहे आपका सीजीएल हो, आप 2022 के और 23 के जो इनके प्रीलिम्स पेपर हुए हैं उनको उठाकर देखिएगा, आपके डांस फॉर्म्स, उन डांस फॉर्म्स के जो भी आपके एसोसिएटेड फेमस पर्सनालिटीज़ हैं उनके नाम आपसे बार-बार पूछे गए हैं। ठीक है, तो ऐसे सवालों को और ज़्यादा हमें क्लैरिटी से देखना चाहिए। गुरु सिंह जीत सिंह का अगर आपसे एसोसिएशन पूछा जाए तो मणिपुरी से आपको इनका संबंध याद रखना है। इसके अलावा जावेरी सिस्टर्स का भी अगर आपसे नाम पूछा जाए तो वो भी Indian classical dance style Manipur से ही आपकी संबंधित है। कौन है आपकी जावेरी सिस्टर्स, इनके बारे में मैं आपको दिखा देता हूँ। जब हम किसी भी डांस एरा की बात करते हैं तो उसमें एक बहुत बड़ा नाम आप बनता हुआ देखते हैं, और अगर मणिपुरी की बात होते हैं तो वहाँ पर आपको नजर आते हैं आपकी ये जावेरी सिस्टर्स, जिनके बारे में मैंने आपको आपकी स्क्रीन पर भी पिक्चर्स दिखाई हुई हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि how many type of Chhau folk dance are there in India. भाई जो छौ लोक नृत्य है उसके कितने प्रकार हमारे देश के अंदर आपको देखने के लिए मिलते हैं। पहली चीज़ छौ फोक डांस है, ये याद रखना है। इसके अलावा आपको अगर ये मैं पूछूं कि क्या चीज़ है तो आप इसको सेमी क्लासिकल डांस का एक प्रकार से you know रूप मान सकते हैं, जिसके कई सारे प्रकार आपको देखने के लिए मिलते हैं। कहीं ना कहीं मार्शल और जो फोक ट्रेडिशंस होते हैं उसके अंदर आपका ये यूज़ होता है। मुख्यतः आपको इसकी तीन स्टाइल देखने के लिए मिलती हैं। तो पहली चीज़ इस सवाल का जो उत्तर हो जाता है वो आपका तीन हो जाता। वो तीन स्टाइल कौन-कौन सी होती हैं मैं उनको आपके सामने लिख देता हूँ। एक है आपका पुरुलिया, पुरुलिया करके आपको मिलेगा, जो कि आपका आपके वेस्ट बंगाल राज्य के अंदर मुख्यतः रूप में नजर आता है। उसके बाद नेक्स्ट होता है आपका सेरा, सेराइकेला, सेराइकेला चो, ये आपका कौन से राज्य से संबंधित है? ये आपका झारखंड राज्य से संबंधित है। उसके बाद है भाई आपका मयूरभंज, मयूरभंज छो, और ये आपका कौन से राज्य से संबंध है? ये आपका उड़ीसा राज्य से संबंधित है। तो ये तीन क्या है? ये तीन प्रकार हैं जिनको मैंने अभी आपको एसोसिएट किया आपके छह फोक डांसेस से, और इन प्रकारों का एसोसिएशन कौन-कौन से राज्यों से था मैंने उनके बारे में भी आपको यहाँ पर बताया। ठीक है, चलिए आगे आइए। अगला सवाल है सरायकेला छो जो फेमस फोक डांस है वो बताइए आपके कौन से इन चार विकल्प में से राज्यों से संबंधित है। तो अभी पीछे नहीं बता कर आया था कि ये आपका झारखंड राज्य से संबंधित था।
ठीक है, अभी पीछे मैं आपको बताकर आया था कि ये आपका सरीकेला जो छौ है ये आपका क्या होता है, इसमें लोग मास्क पहनते हैं और मास्क पहन के आपका इसको परफॉर्म किया जाता है। और राज्य का मैंने आपको नाम बता दिया, झारखंड राज्य से संबंधित है। कुछ इस प्रकार से आपको इसको लोग परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं। ठीक है, अगला सवाल देखिए। अगला ही पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड राज्य में एक नृत्य के रूप में उत्सव आपका मनाया जाता है। झारखंड का राज्य का नाम लिया है, डांस फॉर्म को आपको चुनना है और डांस फॉर्म भी है और एक फेस्टिवल है। इन चार विकल्प में से आपको चुनना है। तो देखो एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पर स्प्रिंग फेस्टिवल के रूप में मैं ये भी लिख देता हूँ क्योंकि ssc ऐसे भी पूछने लग गई है कि कौन से टाइम में मनाया जाता है। तो भैया आपका स्प्रिंग फेस्टिवल है। स्प्रिंग फेस्टिवल का मतलब क्या हो गया आपका वसंत त्योहार। ठीक है, तो वसंत त्योहार है, नाम है इसका सरहुल। याद रखिएगा झारखंड राज्य से आपका ये संबंधित है, चर्चाओं में ये रहता है। अच्छा सवाल है, कोशिश कीजिएगा कि इन चीज़ों को आप याद रख पाएँ। एक बार मैं आप लोगों का कमेंट सेक्शन चेक कर लेता हूँ। आयुषी बने हुए हैं, सरहुल, बाई मुंडा ट्राइब, बिल्कुल सही कहा आपने। ठीक है भाई, तो चलिए अगले पांच सवालों की तरफ बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपके सामने पूछा गया जो आपके इम्पोर्टेंट फेस्टिवल्स या फिर फेयर्स होते हैं, फेस्टिवल्स या फिर जो मेले होते हैं, मेला बोल दीजिए या फिर फेयर बोल दीजिए, जो आपका मन करे। इस पर हमारा अगला सवाल डिस्कस्ड होगा। ये क्या कह रहा है, during which month the Lavi fair is held. ये सवाल पूछे जाते हैं आपसे। लावी फेयर जो है ये आपका, आपको बताना है कि ये आपका किस टाइम में मनाया जाता है। पहली चीज़ लावी फेयर को आपको ये पता होना चाहिए कि भाई ये आपका हिमाचल प्रदेश राज्य से संबंधित है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश के शिमला डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप इसको सेलिब्रेट होते हुए देखेंगे। फेयर का नाम क्या था, लावी फेयर था। तो याद रखिएगा ये आपके अक्टूबर या फिर नवंबर के टाइम पर आपका सेलिब्रेट किया जाता है। जो आपका कार्तिका वाला पार्ट होता है ना, वहाँ पर इसको आपका सेलिब्रेट किया जाता है। एक अंतर्राष्ट्रीय मेले के स्टेटस में भी आपको ये जानने के लिए मिलता है लावी फेयर, याद रखोगे। चलिए अक्टूबर या फिर नवंबर, यानी कि आपका आने वाला है, अगर आप जाना हो तो चले जाइएगा। ठीक है, इस प्रकार से आप इसको देखते हैं परफॉर्म होते हुए। अगला आपसे पूछा गया है Renuka fair is associated with which of which state dedicated to Lord Parshuram and his mother Bhagwati Renuka ji. भगवान परशुराम और उनकी माता भगवती रेणुका जी को समर्पित रेणुका मेला किस राज्य से आपका जुड़ा हुआ है? सवाल की इंपॉर्टेंस आप समझ गए होंगे। तो देखो एक आपकी इंपॉर्टेंट शाम होती है या फिर इवेंट होता है जिसको बोला जाता है आपका प्रबोधिनी एकादशी।
प्रबोधिनी एकादशी जो कि फाइव डे लॉन्ग आपको एक इवेंट नजर आता है, इस टाइम पर आपको नजर आएगा एक international level Shri Renuka ji fair. ये भगवान परशुराम के और उनके माताजी श्री रेणुका जी के संबंध में, यानी कि उनका जो एसोसिएशन है उनका इस फेस्टिवल से रहता है। हिमाचल प्रदेश से आपका ये संबंधित है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी करेक्ट हो जाता, याद रखिएगा। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे। <clears throat> Sarhul festival is celebrated in which state. तो अभी मैं पीछे आपको बता कर आया था सरहुल के बारे में, तो जो कि आपका झारखंड राज्य से संबंधित था, तो यहाँ पर तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता। ये भी याद रखिएगा, मैं आपको बता कर आया था कि जो आपका चैत्र माह होता है उसमें आपका ये सेलिब्रेट होता है, चैत्र पूर्णिमा के दिन आपका झारखंड राज्य से आपका संबंधित है, ये हमें याद रखना था। नाम क्या था इसका? सरहुल इसका नाम था। अगला सवाल पूछ रहे हैं, Sarhul is a traditional dance festival of which of the following tribes. तो अभी पीछे भी मुझे आप में से आयुषी ने बताया था कि सरहुल का जो एसोसिएशन है वो कौन सी ट्राइब से था, तो मैंने इसका आंसर आपको वहां पर नहीं बताया था, लेकिन यहाँ पर इन चार विकल्प में से अगर मैं आपसे पूछूं तो भाई ये आपका उरांव ट्राइब से संबंधित है। ठीक है, यानी कि विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। ट्रेडिशनल डांस फेस्टिवल है जो कि आपकी मुंडा, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मुंडा एंड और कौन कौन सी ट्राइब्स है, एक और ट्राइब है उसका नाम है हो ट्राइब, इनसे आपका संबंधित है, झारखंड राज्य से इसका एसोसिएशन था। ए विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। उरांव ट्राइब भी यहाँ पर आपको नजर आती है, हर साल नए साल के बिगनिंग में ये आपका मनाया जाता है। ठीक है, आज की क्लास का लास्ट सवाल डिस्कस कर लेते हैं यार। ये है झारखंड के किस त्योहार को फूलों का त्योहार कहा जाता है? Which festival of Jharkhand is also known as the festival of flowers? विकल्प आपके सामने थे। अभी हमने पीछे जो एक फेस्टिवल को जाना, सरहुल फेस्टिवल को, इसको फेस्टिवल ऑफ फ्लावर्स के नाम से भी जाना जाता है। मैंने आपको बताया कि जो आपके उरांव, मुंडा और हो ट्राइब्स हैं, इन तीनों को याद रखिएगा। ऐसे नहीं है कि कोई एक ही ट्राइब इसको शेयर कर रही है। आपका उरांव हो, आपकी मुंडा ट्राइब हो या फिर आपकी हो ट्राइब हो, ये सारी की सारी ट्राइब्स आपके इस सरहुल फेस्टिवल को आपका सेलिब्रेट करते हैं। सरहुल ही आपका वो फेस्टिवल है जिसको आप फेस्टिवल्स ऑफ फ्लावर्स के रूप में जान रहे थे। मैंने आपको ये भी बताया कि ये आपका झारखंड राज्य से आपका एसोसिएटेड था। तो ये छोटी-छोटी बातें थी जो कि आप लोगों के साथ मैंने कुछ सवालों के रूप में डिस्कस करी। ऐसी ही क्लास को मैं कोशिश करूंगा कि रेगुलरली आप लोगों के सामने यहाँ पर लेकर आता रहूँ। मैंने आप लोगों को बताया कि आप अनअकैडमी पर भी मेरे इन कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं, अनअकैडमी पर भी मेरी ये चीज़ें अवेलेबल हैं।
और अनअकैडमी पर आप अपने बाकी के जो एजुकेटर्स हैं, बाकी के जो सब्जेक्ट्स हैं, उनको भी आप एक्सेस कर सकते हैं, चाहे वो आपका जीएस हो, जीएस मैंने आपको बताया कि मैं पूरा कराता हूँ, चाहे उसमें आपका हिस्ट्री का पोर्शन हो, आपका पॉलिटी का पोर्शन हो, आपका ज्योग्राफी, आपका इकोनॉमिक्स, आपका साइंस, आपका STATIC GK का पोर्शन, आपका कंप्यूटर अवेयरनेस का पोर्शन, आपका करंट अफेयर का पोर्शन, ये पूरी पूरी चीज़ें कराता हूँ। रेगुलरली क्लासेस मैं आपकी लूँगा। इसके अलावा क्वांट आपको पढ़ना हो, इंग्लिश आपको पढ़ना हो, रीजनिंग आपको पढ़ना हो, ये सारी चीज़ें आप अनअकैडमी से जुड़कर SSC exams, non technical railway exam के गोल के अंदर जाकर एक्सेस कर सकते हैं अपने इंडिविजुअल एजुकेटर्स के साथ। नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैं कोशिश करूंगा मैं अपनी आगे की क्लासेस के अंदर इंक्रीज करूं निबास, ठीक है। बाकी आप में से अगर किसी को अनअकैडमी से जुड़ना हो तो डिस्काउंट अवेल करने के लिए ये रॉब टेन का जो कोड है ये याद रखिएगा, आर ओ बी वन जीरो का कोड यूज़ करके आप अनअकैडमी पर अवेलेबल जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट होगा वो आप लोग एक्सेस कर पाओगे। तो मिलता हूँ यार मैं, मैं कोशिश करूँगा ये क्लासेस का ड्यूरेशन आयुषी आगे की क्लासेस से कि मैं वन आवर तक आपके इस क्लास का ड्यूरेशन रखूँ, कोशिश करते हैं। तो मंडे से मैं इस क्लास को थोड़ा सा ड्यूरेशन ज़्यादा बढ़ाने तक की कोशिश करूँगा और आपका जो डिजिटल बोर्ड होता है ना, उस डिजिटल बोर्ड पर आपकी इस क्लास को लेने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। बाकी आप लोगों को पता ही है कि आप मेरे प्लस जाकर मुझसे रेगुलरली जुड़कर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। आप लोगों को मैंने बाकी सारी क्लासेस जो मेरी स्पेशल क्लासेस होती हैं उनके अंदर भी आप जुड़ सकते हैं। डेली मेरी स्पेशल क्लास वन पी एम पर होती है अनअकैडमी पर, वो भी फ्री क्लासेस होती हैं, वहाँ पर भी आप जुड़कर मेरे साथ पर्सनली मिल सकते हैं। तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली क्लास के अंदर। ख्याल रखिएगा अपना। Thank you, take care, bye bye.